अभी जितने भी लेटेस्ट में फ़ोन आ रहे हैं, सिर्फ samsung को छोड़कर सब में Google dialer का यूज किया गया है। अब Google dialer का यूज करने से प्रॉब्लम क्या है ना कि जब भी आप फ़ोन या तो इधर से करते हैं या तो उधर से आता है, इनकमिंग कॉल या आउटगोइंग कॉल, जब भी आप कॉल करते टाइम अगर आप कॉल को रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो तो उसको में प्रॉब्लम क्या होता है कि एक नोटिफिकेशन आ जाएगा, यानी वो बोल कर कि this call has been recorded, तो वो इधर भी सुनाई पड़ेगा आपको भी, और जहाँ जहाँ आपने कॉल कर रहे हैं उसे भी सुनाई पड़ जाएगा कि ये कॉल रिकॉर्ड हो रहा है। तो फिर अब ये रिकॉर्ड करने का तो मतलब ही नहीं बनता है, क्योंकि जो आप बातें को रिकॉर्ड करना चाहते हो वो तो ऑलरेडी वो सुन रहा है। तो इसको हम कैसे म्यूट कर सकते हैं, जो वो बोलता है उसे हम कैसे म्यूट कर सकते हैं, ये जो ऑप्शन है इसे आप हटा तो नहीं सकते लेकिन वो म्यूट कर सकते हैं। तो म्यूट करने के लिए सबसे सिंपल सा तरीका है, सबसे पहले आपको प्ले स्टोर ओपन करना पड़ेगा अपने मोबाइल फ़ोन में। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद एक ऐप्स को डाउनलोड करना पड़ेगा, आपको टाइप करना पड़ेगा T T S L E X X, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन यहाँ पे दिख जाएगा। अब उसके ऊपर टैप करने के बाद एक कुछ एप्लीकेशन है येलो कलर का, तो इसे इंस्टॉल कर लेना है और इसे ओपन नहीं करना है, क्योंकि ये एक एप्लीकेशन नहीं है जो कि जो सिर्फ अंदर ही फ़ोन के इंटरनल में ही रन करता है, ना कि ये ऐप्स के तरीके से ये काम करेगा। तो ये जैसे ही इंस्टॉल हो जाता है तो, तो इसके बाद आपको सेटिंग को ऑन करना पड़ेगा आपका मोबाइल डिवाइस में जो भी। तो सेटिंग ऑन करने के बाद ऊपर में आपको टाइप करना है, सर्च बॉक्स में टाइप करना है text, T E X T, text, space दे के to speak, S P E A K, speak जैसे ही लिखेंगे तो सबसे ऊपर में आ जाएगा टेक्स्ट टू स्पीक आउटपुट, तो इसको पे क्लिक करना है पहले वाले ऑप्शन पे। अब यहाँ पे इतना सारे ऑप्शन दिखेगा, तो ऊपर में सबसे आ रहा है प्रीफर्ड इंजन का, तो इसको पर ओके करना है। और आपका में यहाँ पे होगा अभी जैसे कि यहाँ पे ब्लू दिख रहा है टी टी एस एल, जो हमने एप्लीकेशन अभी जो डाउनलोड किया है वो वाला ब्लू दिख रहा है, आपका ऊपर वाला दिख रहा होगा speak speech service by Google, तो उसको पर से हटा के टी एस एस एल जो है उसको पे टैप कर देना और ये आपका ग्रीन हो जाएगा, ब्लू हो जाएगा। अब ब्लू हो जाएगा इसका मतलब कि अब वो हट चुका है। जब भी आप कॉल को रिकॉर्ड करोगे तो अब ऐसा प्रॉब्लम आपको फेस नहीं होगा। तो एक सिंपल सा तरीका था। इसी तरीके से अगर और भी कोई प्रॉब्लम है तो नीचे कमेंट कर सकते हो, और भी कोई।